Welcome to my channel Cosmic Energies. आज का ये पूरा वीडियो कई लोगों के लिए बहुत ही यूज़फुल रहेगा और ये कुछ एस्ट्रोलॉजिकल कॉम्बिनेशंस के ऊपर है और इसका जो पूरा जो थीम है, जिस टॉपिक में मैं बात करने वाली हूँ वो है Anxiety, Restlessness या Nervousness. क्योंकि आजकल मैं देखती हूँ या आप लोग भी देखते होंगे, ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो इन इश्यूज़ को कहीं ना कहीं अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा उस चीज़ से सफ़र कर रहे हैं या प्रॉब्लम में हैं, कुछ ना कुछ मेडिसिन्स ले रहे होते हैं, थेरेपीज़ करवा रहे होते हैं, साइकोलॉजिकल उनको कई बार डॉक्टर्स डिसऑर्डर्स बता देते हैं, उससे वो परेशान चलते हैं, उनका सेल्फ एस्टीम या सेल्फ कॉन्फिडेंस धीरे धीरे ख़त्म होने लग जाता है और कहीं ना कहीं वो कुछ ना किसी कोई एडिक्शंस में भी वो लोग लग जाते हैं, जिसकी वजह से डे बाय डे उनकी लाइफ जो है वो नेगेटिविटी की तरफ बढ़ने लग जाती है। और ये मेरा एक मेरी पर्सनल रिसर्च भी है और नो डाउट ये जितनी भी हमारे टेक्स्ट जो हैं, क्लासिकल टेक्स्ट है, उसमें भी कहीं ना कहीं इन राशियों के बारे में, इन कॉम्बिनेशंस के बारे में आ, बताया गया है। वहाँ पे लैंग्वेज थोड़ी अलग है, लेकिन क्योंकि वो बहुत हज़ारों साल पहले लिखी गई थी, लेकिन अगर हम उन सब चीज़ों को, वो जितने भी कॉम्बिनेशंस या कोड्स जो बताए गए हैं उसको हम आज के टाइम पे अगर फिक्स करते हैं तो हम बहुत सारी चीज़ों पे पॉजिटिवली काम कर सकते हैं। उसके लिए ज़रूरी नहीं है कि आप लंबे समय तक मेडिसिन्स लें, क्योंकि मेडिसिन कोई भी आपको एक छोटे शॉर्ट टर्म के लिए आपको रिलीफ दे सकता है, शॉर्ट टर्म के लिए आपको उस चीज़ से एस्केप कर सकता है, लेकिन लॉन्ग टर्म वो सॉल्यूशन नहीं है। लॉन्ग टर्म तो आपको अपने फिजिकल चीज़ों पे, अपने बिहेवियर पे, अपने थॉट प्रोसेस पर ही काम करके, उन चीज़ों को ऑल्टर करके ही आप पूरी तरीके से उससे निकल सकते हैं। लेकिन कई लोग में से ये पूछते हैं कि अगर किसी को Anxiety है, डिप्रेशन है, Nervousness है, Restlessness है, तो क्या वो ठीक हो सकता है? तो मैं बोलूँगी कि हाँ, अगर चार्ट के अंदर कुछ कॉम्बिनेशंस पावरफुल है। पहली बात तो आ, इसमें ये नहीं है कि आ, कोई, अगर मैं ये चीज़ बता रही हूँ और आ, अगर आपके चार्ट में कुछ पॉजिटिव कॉम्बिनेशन है तो पहली बात तो तभी आप इस पूरे वीडियो को भी सुनेंगे। दूसरी बात, जब भी आप जाकर वो सारी चीज़ें कहीं ना कहीं उसकी रेमेडीज़ या उस पर वर्कआउट करेंगे, अगर आपके चार्ट में वो पॉजिटिव कॉम्बिनेशंस नहीं है तो आपके पास में वो पॉजिटिव चीज़ें भी सामने किसी भी फॉर्म में नहीं आ पाएगी। तो ये सारी की सारी आपकी पर्सनल चार्ट ही डिसाइड करेगा कि क्या चीज़ आप ले रहे हैं, किस इंसान की एनर्जी ले रहे हैं, किसके पास जाके अपना ट्रीटमेंट करवा रहे हैं, वो ट्रीटमेंट कितना लंबा चलेगा, कम चलेगा, लाइफ लॉन्ग चलेगा, कितनी आप मेडिसिन लेंगे या स्पिरिचुअली आप ठीक हो जाएंगे, ये सारी की सारी चीज़ें आपका पर्सनल चार्ट ही डिसाइड करेगा। इसमें कोई भी इंसान उसके अंदर कोई जादू नहीं कर रहा है, वो आपकी एनर्जीज थी, वो आपको ऐसी चीज़ें नेचर प्रोवाइड करवा देता है और वो सारी चीज़ें फिर पॉजिटिवली या नेगेटिवली आपकी लाइफ में होने लग जाती है। तो आज मैं कुछ यहाँ पे सिंपल, मैं एकदम सिंपल तरीके से आपको समझाना चाहूँगी कि कुछ राशियों के, हर राशि के तत्व हैं और कुछ अग्नि तत्व की राशियां हैं, कुछ वायु है, कुछ जल है, ऐसे कुछ पृथ्वी तत्व है। तो जिनके भी चार्ट के अंदर आ, तीन राशियां जो हैं वो अगर प्रोन होती है, मतलब सॉरी जो लोग, क्योंकि ये वायु तत्व की राशियों में बहुत सारे या तो प्लैनेट्स बैठे हुए हैं, या चंद्रमा इस राशि के अंदर है, या असेंडेंट इस राशि के अंदर है, या उनकी महादशा इस राशियों की लंबी लंबी चल चलने लग गई है, जैसे कि मिथुन राशि, Libra राशि और Aquarius राशि। तीन सात ग्यारह, Gemini, Libra और Aquarius, ये वायु तत्व की राशियां हैं। और जब भी ये आपके चार्ट में इम्बैलेंस होती है तो आपकी बॉडी में वायु तत्व जो है वो कहीं ना कहीं ऊपर नीचे रहता है। और वायु तत्व जब इम्बैलेंस होता है तो सबसे पहला जो अटैक आपके ऊपर होता है वो ओवर थिंकिंग का होता है। बहुत ज़्यादा अपनी सांसों को इम्बैलेंस करना, जल्दी जल्दी सांसें लेना, अटक अटक के, मतलब आ, ऐसे लोगों को, क्योंकि ब्रीदिंग उनकी नॉर्मल नहीं है, नॉर्मल स्टेज पे नहीं है, बहुत ऊपर नीचे उनकी ब्रीदिंग होती है, तो इस वजह से उन लोगों को बहुत ज़्यादा Restlessness और Anxiety उन लोगों को हमेशा रहती है। तो वायु तत्व जो है वो उनका बॉडी के अंदर इम्बैलेंस है। जैसे ही वायु बैलेंस होएगा आपकी बॉडी में, ये सारी चीज़ें आपकी लाइफ में से एकदम मतलब एग्जिट कर जाएंगी। और वायु तत्व बहुत इंटेलिजेंस की आ, मतलब इंटेलिजेंस को दिखाता है, क्योंकि ये ब्रेन, वायु जो है वो ब्रेन के साथ में काम करता है। तो जिनकी ये राशियां या ये तत्व अगर बैलेंस है तो ऐसे लोग बहुत इंटेलिजेंट होते हैं, बहुत ट्रैवल करते हैं, बहुत घूमते हैं। ऑल्दो ये इस टॉपिक का सब्जेक्ट नहीं है, लेकिन सबसे मेन जो आज जो इस वीडियो में बात कर रही हूँ वो सबसे मेन जो है वो Anxiety के ऊपर ही है, Restlessness के ऊपर है। और हर दस में से चार आदमी पांच आदमी को ये प्रॉब्लम आज की तारीख में लोगों को है। और तो मैंने आपको बता दी तीन राशियां इंपॉर्टेंट है, और इसके अंदर तीन राशियों में भी जिनका चंद्रमा, महादशा या मेजर प्लैनेट्स इस राशियों में बैठे हुए हैं तो वो लोग प्रोन हो जाते हैं इन सभी चीज़ों के लिए। अब मैं सीधे आऊंगी इसकी कुछ रेमेडीज़ के ऊपर, मैं ज़्यादा कॉम्बिनेशंस पे बात नहीं करूंगी क्योंकि ये पूरा वीडियो जो है वो कहीं ना कहीं सॉल्यूशंस के ऊपर है। तो हम ऐसी क्या चीज़ें करें डे टू डे लाइफ में कि ये हमारी सारी चीज़ें एक तरीके से वायु तत्व जो है वो बैलेंस हो जाए। और जैसे ही वायु तत्व बैलेंस होता है ना, ऑटोमेटिकली आपका विजन बढ़ने लग जाता है, आपको क्लैरिटी आने लग जाती है, आपको गोल समझ में आ जाता है आपकी लाइफ का कि आपको क्या करना है। और वायु जब इम्बैलेंस होती है ना तो Restlessness होना है, Anxiety होनी है। तो सबसे पहले वायु को साउंड के साथ में कनेक्ट किया गया है, तो उन लोगों को कुछ ना कुछ क्लासिकल म्यूजिक हमेशा सुनना चाहिए। डेली का उनको एक मतलब एक रूटीन बना ले अपना कि 10, 15, 20 मिनट जितनी भी उनकी इच्छा है उनको रोज कुछ क्लासिकल म्यूजिक या कोई ना कोई राग, जैसे राग भैरवी हो गई या इस तरीके की जितनी भी राग है उनको सुनना चाहिए। जो भी आपको पसंद आए आप वो सुन सकते हैं। सेकंड हो गया आपका ब्रीदिंग एक्सरसाइज, क्योंकि वायु आपकी ब्रीदिंग, आपकी नॉस्ट्रल्स है, ठीक है। तो जब भी वायु खराब होता है तो सबसे पहला सिम्टम है कि उनकी ब्रीदिंग पैटर्न डिस्टर्ब हो जाता है, बहुत जल्दी जल्दी वो लोग सांस लेते हैं, उखड़ उखड़ के उनकी सांसें आती है। जब ये चीज़ें होती है उसी लेवल से ही आपकी Anxiety बढ़ना स्टार्ट होती है। तो ब्रीदिंग एक्सरसाइज जितनी भी है वो आप लोगों को करनी चाहिए। उसके बाद में जब भी अगर उस वक्त आपको कोई पैनिक अटैक आया है या Anxiety आपको तुरंत किसी टाइम पे हो रही है, तो आप तुरंत अपना थॉट, जिस भी चीज़ पे आप सोच रहे हैं, सबसे पहले तो आप वहाँ से अपने थॉट को बदल लीजिए, किसी और चीज़ के बारे में, पॉजिटिव चीज़ के बारे में सुनना या पढ़ना चालू कर दीजिए। वो उस थॉट जो उस वक्त जो थॉट आ रहा है उसको ब्लॉक करना बहुत ज़रूरी है, पहली चीज़। दूसरी चीज़, बहुत लाइट मूड में वॉक करना, हल्का हल्का आप वॉक करना स्टार्ट कर दीजिए, वायु के कांटेक्ट में आ जाइए आप, ठीक है। थर्ड जो है ये एक मंत्र चैंटिंग है, ये एक स्पिरिचुअल एस्पेक्ट है, ओम वायु पुत्राय नमः। ये एक बहुत ही, ये भी एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग आप रेमेडी बोल सकते हैं इसको। तो वायु कहीं ना कहीं आपकी बैलेंस होगी, ओम वायु पुत्राय नमः। एक ये हो गया, ब्रीदिंग एक्सरसाइज हो गई, मंत्र चैंटिंग हो गई, आपके जितने भी साउंड थेरेपी बहुत अच्छा काम करती है, इसमें भी क्लासिकल म्यूजिक और राग जो सूदिंग होते हैं, जो आपके माइंड को पीस देते हैं और हार्मनी में लेके जाते हैं, ऐसा म्यूजिक सुनना है। बहुत फास्ट या बीट्स वाले म्यूजिक इस टाइम पे नहीं सुनने हैं और हल्का हल्का वॉक करना आप स्टार्ट कर दीजिए। और आप देखेंगे दो से तीन महीने के अंदर ही आपको लगेगा कि हाँ, मेरी जो बॉडी है वो वायु के रिदम में, नेचर की जो वायु है उसके रिदम में आना वो स्टार्ट हो जाएगी। आपका ब्रीदिंग पैटर्न जो है वो बैलेंस होने लग जाएगा, वो एक रिदम में चलेगा, वो बहुत ज़्यादा ऊपर नीचे नहीं होगा। तो ये आप दो से तीन महीने में ये आपकी बॉडी के अंदर चेंजेस आने लग जाएंगे। और अगर आप कोई आ, कोई टीचर, मतलब कोई ट्रेन टीचर रख लेते हैं इसका, जो आपको प्रॉपर तरीके से प्राणायाम सिखा दे, इससे बेस्ट Anxiety रेस्टलेस को ख़त्म करने की कोई भी टेक्निक नहीं है। आप तीन महीने करिए, ये सारी प्रॉब्लम आपकी ख़त्म हो जाएगी, आपको कोई मेडिसिन भी लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। Thank you so much.